खेलते वक्त जैसे ही बादल की गरत सुनाई दे एक रूसरे से दूरी बनाते हुए ऐसे हाथ कान पर रखना है और पेरों को यू मिलाते हुए उकडू पेंट जाना है ताकि तेजवाद से कान बच सके और जमीन पर इसे बैठने से बिजली गिरने का घट्रा कम हो सके ए बाओ जी बाओ जी बागवा इबच्चे हमारी नकल काहें कर रहे हैं इब नकल नहीं है बिजली जब बहुत करीब होती है तो इब उससे बचने का तरीका है अब तुम सर मत खाओ दर्बे के तरह भागो जब इन बादल की गरच सुनाई दे और आसपास कोई मजबूत छत वाली जगह न दिखाई दे तो तुरंत कान पर हाथ रख कर और एडियों को जोड कर बैठ जाएं और ध्यान रखें एडियां जुड़ी हुई हों बिजली का खतरा उंचे पेड बिजली के खंभों तारो और पानी में ज्यादा होता है इसलिए इन सबसे दूर रही तैयारी में ही समझदारी